हेलो डिये इस्टुएंट्स आज हम लोग पढ़ेंगे NCRT का एक और नुम्रिकल है 2.7 क्लाश 12 के हम लोग सलूशन चैप्टर के नुम्रिकल को डिसकस कर रहे हैं तो यहां पर हम लोग देखें 2.7 इससे पहले हम लोग 2.3 2.4 2.5 करके ऐसे पढ़ते हुए आए है अब देखें यहां पर कोश्चन क्या कह रहा है इस सलूशन इज आप टेंग वाई मिक्सिंग आप थ्री हेंडेट ग्राम है और उसका मास परसेंटेज दिया है 40 परसेंट बाई मास कल्कुलेट दा मास परसेंटेज आफ रेजल्टिंग सलूशन कहरा है कि जो सलूशन हमको मिला है उसका रेजल्टिंग सलूशन क्या होगा यानि आपके पास दो सलूशन है मन लिजे कि एक सलूशन हमारे पास यहाँ पे है और यह हमारे पास इसका वेट है 300 गिराम यह है 30 परसेंट और दोसरा वाला हमारे पास है 400 गिराम और यह है 40 परसेंट अब इन दोनों को मिला के एक और सलूशन बनाया गया है तो इस सलूशन का वेट परसेंटेज क्या होगा हमको निकालना है डबलू अपान ड रात होगे तो इस solution यानि mixing solution का weight कितना हो जाएगा mixing solution 400 plus 300 हो जाएगा 700 बस यही चीज यहाँ पर समझ ली है अब हम सबसे पहले अपने इस दोनों अलग-अलग solution से salute का amount निकाल लेकि salute का amount क्या है हमको solution का amount मालूम है आप इससे पीछे question में जाएंगे तो आपको वहाँ पर solution का amount नहीं दिया होता था तो वहाँ पर हम 100 मांग देते हैं तो यहाँ पर एक करें for solution 1 for solution a तो हमको weight of solution कितना दिया है weight of solution हमको दिया है 300 गिराम और डबलू अपान डबलू कितना दिया हमको 30 परसेंट यह तो question में में इसन है तो हमको weight of solute निकाल ले weight of solute हम लोग जानते हैं डबलू अपान डबलू होता है weight of solute divided by weight of solution multiply by 100 अब यहाँ पे देखो यहाँ पे दिखा हुआ 30 यहाँ पर weight लिखा है और यहाँ पर लिखा है यहाँ पर वेट आफ सलूशन कितना है 300 गिराम multiply करें 100 से कट गया यहाँ multiply तो कितना आएगा 90 गिराम यह आ गया weight of solution sorry solute किसके लिए solution A के लिए अब यहाँ पर दोसरा करें for solution B दोसरा solution क्या है weight of solution कितना दिया है आएगा दिया है 400 गिराम और डबलू अपान डबलू इसका दिया है आएगा 40 परसेंट तो weight of solute निकाल ले है निकालना यही फार्मोले को फिर इस्तेमाल करते हैं बहुत सिंपल सा टेक्निक है तो डबलू अपान डबलू इसकल टू weight of solute अपान weight of solution अब यहाँ पर डबलू अपान डबलू कि वाईलू कितनी है 40 यहाँ पर वेट यहाँ पर सालूट का वेट अब हमको दो सालूट मिल गए है और दोनों पूरे solution को इसमें मिला दिया है अब इस पूरे सालूट केतना हो गया 103 परफ legit तक हमने जब solution मिलाए यह पूरा solution मिला दिया है वाल ले जे ऐसमें सूगर का solution है और इसमें साल्ट का है दोनों मिला दिया तब दोनों का सालूट अलग-अलग होगा अब सालूट को निकाल लिए इसलिए तो हम लोगों ने दो इश्टेफालो किया था अब जब सालूट का वेट निकल गया तो आप इसको जोड़ दें कितना आएगा 250 सुरी हाँ 250 आएगा 160 प्लस 90 250 आप जोड़ के ऐसे भी चेक कर लें जीरू नौशे पंदर 250 अब मुगों निकालना है डबलू अपान डबलू तो यहां पे वेट आप सालूट कितना हो गड़ा 250 यहां पे 700 यहां पे मल्टिप्लाई करने कट गया अब यहां पे हम 25 फिर उसके बाद फिर वही जाएगा 35.5 परसेंट निकल गया हमने किया बिसकली क्या है हमको दो सलूशन दब दोनों सलूशन के हम लोगों ने उसका वेट आप सलूशन रखा और डबलू अपान डबलू की वैलू रखी और हमने वेट आप सालूट निकाल लिये दोनों से फिर दोनों सलूशन को मिला दिया और दोनों सलूशन की मिलाने के बाद उसका डबलू अपान डबलू निकाल लिया तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि हम लोग NCRT के नुमरिकल को step by step कैसे फालो करके उसको solve करते हैं तो आप पहले theory को पढ़ने theory को मैंने already आएगा थाइंक्यू फार वाची